Okay students next question आपके पास if the Shalimar Express जो है वापके पास क्या है क्रेन है Shalimar Express एक पॉइंट से बी पे इच करती है ठीक है और कितना दूर जाएंगी 210 km अवे और कितनी देर में जाएगी दो घंटे 2 hours and 20 minutes ठीक है कितना टाइम लेगी वह सी पॉइंट तक पहुंचने के लिए अगर वह कितना दूर जाती है 360 km अच्छा अब आप एक चीज देखनी है जैसे महाँ पास पहले दिया वा था ना एक कोईशन में के यह आपके पास था कोईशन नबर 4 में जिसमें हमने 2nd में कनवर्ट किया वा चीज़ है 2 hours 20 minutes तो कम किया है दोना में minutes ठीक है तो हम minutes में आएंगे ठीक हम इसको किसमें convert करेंगे minutes में convert करेंगे तो पहले हम convert कर लेते हैं इसको minutes में तो हम यहाँ पे किस तरीके से करेंगे यहाँ आपके पास आ जाएगा one two hours twenty minutes अब one hour में कितने आपके पास minutes होता है sixty चीक है two multiply by हम hours से minute मिनने two को हम sixty से multiply करवाएंगे plus twenty minutes ये वाले आपके पास तो ये आप किसको इसे multiply करवाएंगे पहले multiply करवाता है ना हमने demand rule पढ़ा है multiply करवाएंगे one twenty plus twenty minutes so total आपके पास कितने बनेंगे one forty minutes हो जाएंगे अब आपसे यहाँ पर ये कह रहे हैं कि आपने ये जो शाली मार एक्सपेस है वो A से B point पे गई ठीक है और कितना दूर गई हो 210 km और time क्या था one forty minutes लगे अब आपसे कह रहे हैं कि C point पे वो कितना दूर गई है C point पे 360 km गई है तो कितना time लगेगा तो time आपके पास इस side पर हैगा ठीक है और kilometers आपके पास distance रहे है वो इस side पर हैगा तो किस तरीके से आप लिखेंगे शालिमार एक्सप्रेस शालिमार एक्सप्रेस ट्रैवल 210 km in one forty minutes अब आपने one kilometer का find करना है तो अब आपको पता चली गया होगा कि कैसे find करना है one forty को किस से डिवाइड करवाएंगे जितने kilometers है तो यह आपके पास क्या आजाएगा cancel करवाद देंगे seven की table से cancel करवाद देंगे divide by seven seven two's are 14 seven threes are 21 ठीक अब आपने find करना है कि शालिमार एक्सप्रेस ट्रैवल 360 km तो हम one का find करने की बाद क्या करते है पहले one का find करते है ठीक फिर और अगर हमें जादा find करना है कम find करना है तो वहली हम क्या करते है multiply करवादेता है तो हम 360 से multiply करवादेंगे three ones are three three ones are three three twos are six and zero तो हम multiply करवाएंगे तो यह आपके पास आजाएगा 240 minutes अब देखें आपके पास चाली मार एक्सप्रेस जो है वह 360 किलो मीटर तक जो थर्ड पॉइंट पर कोई है वह सी पॉइंट पे कितने minutes में देखेंगे 240 minutes अब आप क्या करेंगे इसको hours में convert करेंगे previous question में हमने hours में कम हुझे है वह change किया है तो हम किस तरीके से करेंगे 240 को हम डिवाइड करवाएंगे 60 से ठीक है 240 डिवाइड बाइ 60 00 से cancel हो जाएगा 6 बंस और 6 6 बंस और 24 तो यह आपके पास answer आएगा 4 hours कितना आएगा 4 hours साथ